सिरे से यहाँ पर बिकवाली की राय आई है। मॉर्गन स्टैनली 2522 का target दे रही है, अंडरवेट है। नोमुरा न्यूट्रल है, 2500 का target. जेपी मॉर्गन ने इनफैक्ट अपना target घटाया है, पहले 2500 का था, 2400 पर आ रहा है। सीएलएसए कह रहा है अंडर परफॉर्म करेगा स्टॉक, जेफरीज कह रहा है अंडर परफॉर्म करेगा स्टॉक। और सभी ने बेसिकली यही कहा है कि देखिए कंजम्पशन जो है इस पर्टिकुलर कंपनी की वो एक तो बिगड़ रही है और कहीं ना कहीं ये भी इशारा है कि शायद अब कंपनी अपने पीयर्स के सामने मार्केट शेयर भी गंवाने लगी है।
आ, सारे लक्ष्य जो हैं मौजूदा भाव से नीचे, सारी ब्रोकरेजेस के, सबके वॉल्यूम ग्रोथ खराब आई, पर सबकी फ्लैट थी, इसकी निगेटिव है। मयूरेश, छह से आठ परसेंट वॉल्यूम ग्रोथ और आई माइनस पॉइंट फाइव परसेंट। ये कहीं ना कहीं आपकी एनालिस्ट फ्रेटर्निटी भी जमीनी हकीकत समझ नहीं पाई है ना। इतना का डिफरेंशियल कैसे हो सकता था, वो भाप नहीं पाए कि भाई फ्लडिंग और मूड माहौल का असर दरअसल कैसा रहेगा। ये सारी कंपनीज के साथ, एमएफआईज के साथ सब जगह डिसअपॉइंटमेंट्स हैं, तो कुछ तो भापने भी गड़बड़ा गया मामला है ना।
To a certain extent, yes. But अगर आप पीयर कंपैरिजन देखें Ashish ji, I think the performance has not been that bad <coughs> for a lot of his peers. In fact, Indigo Paints का तो सबसे बढ़िया प्रदर्शन रहा है। Kansai, Berger have also given a decent performance. However, I think जो एक कमेंट्री रही है, जो अंडरपिनिंग है काफी पेंट कंपनीज की, ये दो चीजों को एक एग्जिबिट करती है। एक Q3, Q4 में they are expecting a strong part of demand recovery to come back very, very strongly. Combine that with wedding season. I think अगले तीन से चार महीने में इतनी शादियां होने वाली है नॉर्थ इंडिया में and across the country as well. इसमें शायद रीपेंटिंग की डिमांड बहुत अच्छी तरीके से आ जाए। So Q3, Q4 demand should be back quite substantially. दूसरा, I think जो इनपुट कॉस्ट इन्फ्लेशन ये कंपनी उसने झेला था, that is now stabilizing to a large extent, और इसलिए I think थोड़ा मार्जिन इंप्रूवमेंट सीक्वेंशियली होना बिल्कुल लाजमी हो सकता है। जहां तक रिबेट्स का सवाल रहा है, with the Birla Opus entry, that is weighing on Asian Paints in a significant manner. और अभी भी लगता है, I think जो एक रिबेट्स का माहौल है, ये शायद कंटिन्यू रहेगा, जो शायद थोड़ा प्रेशर मार्जिन्स पे एग्जिबिट करे, even with some tailwinds, as I said, for these two factors coming together. तो मुझे लगता है, I think एक, एक कंसोलिडेशन फेज से ये स्टॉक शायद गुजरेगा, शायद एक नीजक रिएक्शन आएगी स्टॉक में, but it should stabilize after that. But कहीं ना कहीं I think एक अंडर परफॉर्मर अभी भी रहेगा, unless numbers show some significant improvement.
हाँ, ये।